स्टॉक मार्केट में मैक्सिमम न्यू ट्रेडर्स की ये प्रॉब्लम बनी रहती है कि जब तक वो ट्रेड के अंदर एंटर नहीं करते हैं, सिर्फ चार्ट को देख रहे होते हैं, तब तक जैसा जैसा वो सोचते हैं वैसा वैसा चार्ट परफॉर्म करता जाता है। उन्हें लगता है कि यार मेरा सारा एनालिसिस सही हो रहा है, पर जैसे ही वो ट्रेड के अंदर में एंटर करते हैं तो उनका एनालिसिस गलत होना चालू हो जाता है। जैसा वो सोचते हैं उसका बिल्कुल अपोजिट होना चालू हो जाता है चार्ट में। ऐसा जनरली इस वजह से होता है क्योंकि जब तक आप ट्रेड में एंटर नहीं करे थे तब तक आप चार्ट को जो है न्यूट्रल माइंडसेट से होकर देख रहे थे, जिससे क्या हो रहा था, आपको प्रॉपर एनालिसिस समझ में आ रहा था कि क्या हो रहा है क्या नहीं। पर जैसे ही आप किसी भी साइड पे एंटर हो जाते हैं, लेट सपोज आप अपसाइड के लिए एंटर हुए, तो आपका सारा माइंड जो है वो यही सोचने में लग जाता है कि यार यहां से चार्ट ऊपर आ जाएगा, अब तो सपोर्ट ले लेगा, अब तो ब्रेकआउट कर देगा, अब तो यहाँ पे हैमर कैंडल भी बन गई। तो इस वजह से क्या होता है, ट्रेड लेने के बाद आपका सारा माइंडसेट जो है वो बायस्ड हो जाता है। तो आपको सिर्फ आपके फेवर की चीजें ही देखने को मिलती हैं। आपके अगेंस्ट में अगर चार्ट आपको कुछ दिखाने की कोशिश कर रहा है तो वो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आता है। तो जितना हो सके चार्ट को न्यूट्रल माइंडसेट से देखें, भले ही आप ट्रेड में एंटर करके बैठे हो या ना बैठे हो। इसी इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लर्निंग के साथ शुरू करते हैं वीकेंड स्पेशल वीडियो को, जहां पे हम कंप्लीट लास्ट वीक के चार्ट की psychology को अंडरस्टैंड करेंगे, किस तरह से हमें अच्छी ट्रेड देखने को मिली, किस तरह से अच्छा मोमेंटम वगैरह देखने को मिला, कहां कहां पे stop loss hunting होती हुई नजर आई। प्लस अपने कुछ experience point and pro tips भी मैं आपके साथ शेयर करता जाऊंगा। एंड जितनी भी क्वेरीज आपके लास्ट वीडियो के कमेंट सेक्शन में बनी हुई थी उसमें से कुछ पांच छह क्वेरीज को लेने का हम ट्राई करेंगे, उनके मैं आंसर करने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो काफी पावर पैक होने वाली है, ध्यान से देखिएगा वीडियो को। बस इतना ही कहूंगा आपसे कि स्किप करते हुए या जल्दबाजी में वीडियो को ना देखें, अदरवाइज बहुत सारे प्राइस एक्शन पॉइंट्स आपके मिस हो जाएंगे, बहुत सारी इंपॉर्टेंट लर्निंग्स आपकी मिस हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को सीधा शुरू करते हैं। तो जब वीकली एनालिसिस वीडियो में हम बात कर रहे थे फ्राइडे को, मंडे का एनालिसिस हम बना रहे थे, तब यहाँ पे कहीं पे हम खड़े हुए थे एग्जैक्टली इस कैंडल के पास 200 के लेवल के आसपास। तब मैंने आपसे एक सिंपल सी बात कही थी कि अगर मार्केट यहाँ पे हल्का फुल्का फ्लैट वगैरह खुलता है तो उस केस में हमें वापस से थोड़ी सी सेलिंग देखने को मिल सकती है। यही मोमेंटम जो होता हुआ आया है यही कैरी फॉरवर्ड हो सकता है अगर चार्ट 200 के लेवल के नीचे सस्टेन करता है। एंड हमें क्या देखने को मिला, फर्स्ट टिक में ही मार्केट सीधा यहाँ पे गिर गया, इतनी बड़ी कैंडल बना दी। अब ये एनालिसिस बनाने के पीछे सिंपल सा रीजन ये था कि चार्ट जब इतना अच्छा फॉल करता हुआ आ रहा है, वन वे शार्प फॉल हमें देखने को मिल रहा है, तो हम ये प्लान नहीं कर सकते कि यहाँ पे हम बाय करके सीधा यहाँ पे वी शेप रिकवरी दे देंगे। प्लस यहाँ पे 200 के लेवल पे मार्केट ऑलरेडी कई बार सपोर्ट ले लिया था, उसके बाद क्लोजिंग भी हमें इसी के आसपास देखने को मिल रही थी। तो जैसे ही मेरे को ये बात पता थी कि जैसे ही चार्ट इसके नीचे निकलेगा तो यही मोमेंटम जो चल रहा है ये थोड़ा सा और कैरी फॉरवर्ड होता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि जो इस आशा में होल्ड करके चले गए होंगे कि यहाँ पे चलो 200 का सपोर्ट ले रहा था, अभी भी यहाँ पे ही रुका है, तो हो सकता है क्या पता गैप अप वगैरह खुल जाए या यहाँ से सीधा ऊपर चला जाए। तो उनकी होप तोड़ने के लिए ये कैंडल बनाई जाती है इस तरह से। तो जब उनके स्टॉप लॉस यहाँ से खत्म हो गए, नीचे की साइड पर और स्टॉप लॉस थे नहीं, यहाँ पे जो कंसोलिडेशन हो रहा है इस तरह से मैंने आपको यहाँ पे जोन मार्क करके दिया था, एग्जैक्टली मार्केट इसी जोन पे टच करता है। और मैंने आपसे यही कहा था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है, पहले भी हम यहीं से बाउंस देके गए थे, तो क्योंकि यहां से चलता हुआ आ रहा है तो इतने इंपॉर्टेंट सपोर्ट को इसी फ्लो में ब्रेकडाउन नहीं कर सकता है। इसके पीछे का सिंपल सा पॉइंट ये है क्योंकि यहां से जब सेलर्स बैठे हुए हैं तो वो खुद भी यहां आते आते बायर्स बनना चालू हो जाएंगे, क्योंकि वो भी प्रॉफिट बुक करना चाहेंगे। तो यहाँ पे वैसे ही सपोर्ट के आसपास बायर्स एक्टिवेट होंगे, प्लस जो सेलर्स बैठे हैं वो भी बायर्स बनेंगे, तो यहाँ पे स्ट्रेंथ नहीं मिल पाती है मेजर सपोर्ट वगैरह को ब्रेकडाउन करने की।
तो एग्जैक्टली हमारे डिस्कस करे हुए सपोर्ट जोन पे चार्ट सपोर्ट लिया, उसके बाद धीरे धीरे करता हुआ ऊपर की साइड पे गया। पर जैसा मैंने आपसे कहा था मंडे को ट्रैपिंग होगी, आप देख सकते हैं किस तरह की वॉलेटिलिटी बनी हुई है कैंडल में। बार बार मार्केट नीचे की साइड पे इस तरह से झटके दे रहा था। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे वैसे तो इतने बड़े फॉल के बाद नए रिटेलर्स की बाय करने की हिम्मत नहीं होती है, तो वैसे ही बहुत कम लोग बाय करते हैं, उसमें भी जिन्होंने हिम्मत करके बाय करा होगा, पहले इस कैंडल पे मार्केट ने निकाल दिया, फिर उसके बाद इस कैंडल पे मार्केट ने निकाल दिया। ऊपर से यहाँ पे जब शूटिंग स्टार बन के इतनी बड़ी रेड कैंडल बनती जा रही है तो हर रिटेलर क्या सोचता है, यार इस तरह का प्राइस एक्शन बन रहा है यहाँ पे, चलो वापस से हम यहाँ पे शॉर्ट कर देते हैं। तो भर भर के यहाँ पे जब लोग, जब लोग शॉर्ट करने आ जाते हैं स्पेशली रिटेलर्स, तो ऑपरेटर उसके अगेंस्ट में काम करना पसंद करता है। तो मार्केट ने जब इनको निकाला तब यहाँ से हमें एक फास्ट मोमेंटम देखने को मिला, क्योंकि यहाँ पे अच्छे खासे स्टॉप लॉस भर चुके थे, जैसा हमें चार्ट को देख के प्रतीत हो रहा है। अब उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ से जब चार्ट फॉल करता हुआ यहाँ तक आ रहा है, एग्जैक्टली 0.61% लेवल के आसपास तक गया, जो कि एक इंपॉर्टेंट फिबोनाची लेवल होता है। उसके बाद पूरा चार्ट साइडवेज हो गया। यहाँ पे पहले ऊपर का मूव हुआ, फिर नीचे का मूव हुआ इतना बड़ा, फिर वापस यहाँ पे ऊपर का मूव हुआ। तो इसके बाद चार्ट में जनरली ट्रेडर्स एग्जॉस्ट हो जाते हैं। अब फर्स्ट क्वेरी हमारे सामने निकल के आती है कि प्राइस एक्शन और sl hunting अगर हमें दोनों अलग-अलग डायरेक्शन बता रहे हो तो किस डायरेक्शन को हमें फॉलो करना है या किस साइड पे हमें ट्रेड प्लान करना चाहिए। तो वैसे ये बात मैंने आपको डिटेल में फर्स्ट वीडियो में ही समझाई थी stop loss hunting सीरीज के में, कि चाहे चार्ट हो, प्राइस एक्शन हो, कोई भी यहाँ पे इंडिकेटर हो, फिबोनाची टूल कुछ भी हो, उसको सही से यूज करने का तरीका कि कब वो फेल होगा, कब वो पास होगा, कब हमें उसमें प्रोबेबिलिटी ज्यादा अच्छी देखने को मिलेगी, इन सबको पता लगाने में हेल्प करता है stop loss hunting. तो अगर आपको प्राइस एक्शन दिख भी रहा है पर उस साइड पे आपको स्टॉप लॉस नहीं लग रहे, तो आप उस साइड पे जाना अवॉइड करें कि चाहे कोई भी दुनिया का प्राइस एक्शन पैटर्न बन रहा हो, कोई भी कैंडल वगैरह बन रही हो, पर उसको अगर स्टॉप लॉस नहीं मिलेंगे उस साइड पे तो वो जा ही नहीं सकता है वहां पे। फिर उसी चक्कर में फिर हमें उस प्राइस एक्शन पैटर्न या उस कैंडल का फेलियर देखने को मिलता है। उसका एक प्राइम एग्जांपल आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। शूटिंग स्टार कैंडल बनी, उसके नीचे मार्केट ट्रेड करने लगा, एक अच्छा फॉल हमें देखने को मिला, पर जैसे ही यहाँ पे स्टॉप लॉस खत्म हो गए बायर्स के, तो वापस से मार्केट ऊपर रिवर्स कर दिया एंड तुरंत सबके स्टॉप लॉस हिट कर दिए। अब आ जाते हैं हम लोग ट्यूसडे के चार्ट पे, जिसके लिए हमें समझना पड़ेगा मंडे को हमारा क्या एनालिसिस बन रहा था। तो जब मंडे को जब हम इस वाले दिन को देख रहे थे, ट्यूसडे का एनालिसिस कर रहे थे, तब मैंने आपसे एक सिंपल सी बात यही कही थी कि चार्ट ऑलरेडी यहाँ पे जिगजैग करके बहुत ज्यादा एग्जॉस्ट हो चुका है, प्लस साथ ही साथ नेक्स्ट डे पे जो है फिन निफ्टी की एक्सपायरी होने वाली है। तो इस पॉइंट को भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। वैसे मैंने आपको एनालिसिस में भी समझाया था कि जब भी फिन निफ्टी की एक्सपायरी होती है तो 10 में से 8 बार हमें क्या देखने को मिल रहा है कि फिन निफ्टी की एक्सपायरी में या तो मॉर्निंग में एक मोमेंटम आ जाएगा छोटा मोटा, उसके बाद मार्केट पूरा दिन जिगजैग करता रहेगा, साइडवेज पड़ा रहेगा। टुवर्ड्स दी क्लोजिंग जब यहाँ पे ऑप्शन सेलर वगैरह प्रॉफिट बुक करेंगे तो वापस से थोड़ा एक आध स्पाइक वगैरह ऊपर नीचे आ जाएगा, फिर वापस मार्केट चॉपी या वॉलेटाइल हो जाएगा। एंड दूसरा मैंने आपसे यही कहा था पिछली एक्सपायरी पे ही फिन निफ्टी के बहुत अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिला है, तो इस एक्सपायरी पे होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। एंड जैसा कि एक्सपायरी तो फिन निफ्टी की है, पर बैंक निफ्टी में भी हमने एकदम सेम एनालिसिस रखा था। ऐसा इसलिए है क्योंकि मोस्टली फिन निफ्टी के जो यहाँ पे कंपोनेंट्स हैं वो बैंक निफ्टी में भी हैं। अब ऑल्दो हमने प्रोबेबिलिटी को देख के ये प्लान बनाया था कि ऐसा कुछ हो सकता है, मार्केट साइडवेज हो सकता है, पर मार्केट ने यहाँ पे कंडीशन भी हमें दे दी कि मार्केट जब इतना बड़ा यहाँ पे गैप अप खुला तो एग्जैक्टली स्विंग के ऊपर खुला, तो यहाँ पे अपर साइड पे वैसे भी डायरेक्टली स्टॉप लॉस अवेलेबल नहीं थे। क्यों नहीं थे? क्योंकि अगर किसी सेलर को इतना बड़ा प्रॉफिट देखने को मिल चुका है तो ऑलरेडी वो यहाँ पे मैक्सिमम लोग तो प्रॉफिट बुक करके जा चुके होंगे, नहीं करे होंगे तो चार्ट जब ऊपर आना चालू करता है तब वो प्रॉफिट बुक कर देते हैं, तब भी नहीं करे होंगे तो वापस यहाँ पे जब स्विंग लगा के इस तरह से टिक लगा के नीचे वापस ऊपर आना चालू होगा स्ट्रॉन्ग कैंडल्स के साथ, एग्जैक्टली 0.61 लेवल के आसपास आ चुका है, तब तो वो प्रॉफिट बुक करेंगे। तो ये बात मैंने आपको एनालिसिस में भी कह दी थी कि यहाँ पे थोड़े बहुत स्टॉप लॉस पड़े होंगे बस। जो भी बात मैं आपसे कह रहा हूँ आप चाहें तो उसको एनालिसिस में जाके क्रॉस चेक कर सकते हैं, as it is cut copy paste आपको वर्ड्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जब हम घूम रहे थे दस साढ़े दस बजे के आसपास, तब मैंने आपसे एक इंपॉर्टेंट लेवल शेयर किया था कि अगर बैंक निफ्टी 44,560 से 580 के ऊपर सस्टेन करता है तो यहाँ पे हमें एक शॉर्ट कवरिंग वगैरह देखने को मिल सकती है, थोड़ा बहुत अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ये सब बातें मैंने आपसे शेयर करी थी टेलीग्राम पे। ऐसा इसलिए था, उसका पीछे का डिटेल रीजन भी मैंने आपको समझाया था। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा था। प्लस जो लोग 500 वगैरह का कॉल सेल वगैरह करके बैठे थे, हैवी कॉल राइटिंग वहां पे हो रखी थी, ऑप्शंस डाटा वगैरह आपने देखा होगा तो, तो उनको भी डर लगना जब चालू होगा जब थोड़ा सा 500 के लेवल से वो दूर जाना चालू करेगा चार्ट। ऐसा इसलिए है क्योंकि ऑलरेडी जब इतना यहाँ पे कंसोलिडेशन वगैरह हो चुका है तो प्रीमियम गल गल के यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉफिट तो उनको दिखने लग जाता है, तो थोड़ा बहुत मोमेंटम से उनको फर्क नहीं पड़ता है। अगर दूर जाने लगता है चार्ट या तेजी से मोमेंटम से निकलता है तभी उनको सिर्फ डर लगना चालू होता है। सो मार्केट ने 560 के लेवल को टच तक भी नहीं करा, 544 का मार्केट ने यहाँ पे हाई लगाया। उसके बाद वापस से हमें यहाँ पे एक सेलिंग देखने को मिली। सेलिंग क्यों देखने को मिली, उसके पीछे का सिंपल सा लॉजिक समझिए कि चार्ट यहाँ पे बहुत देर से होल्ड कर रहा है। होल्ड करते करते वो क्या कर रहा है, प्रीवियस किसी भी लो को ब्रेक नहीं कर रहा है, प्लस साथ ही साथ यहाँ पे बार बार डब्ल्यू पैटर्न पे डब्ल्यू पैटर्न बनते जा रहे थे। तो हर किसी को यहाँ पे जब पता चल जाता है कि यार चार्ट ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, फिर उसके बाद भी यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल के आसपास आके चार्ट वापस से यहाँ पे एक घंटा होल्ड करता रहा। तो जब सबको पता है कि अरे यार ये ब्रेकआउट लेवल के पास खड़ा है, तो जैसे ही यहाँ पे चार्ट वापस निकलना चालू करता है ब्रेकआउट लेवल से, हर कोई यहाँ पे दुनिया का रिटेल ट्रेडर यहाँ पे बाय करने आ जाता है। तो ऑपरेटर चाह कर भी यहाँ पे ब्रेकआउट नहीं कर सकता है क्योंकि उसको अपसाइड पे लिक्विडिटी ही नहीं मिलेगी। एंड वही हमें देखने को मिला, लिक्विडिटी कहाँ मिलेगी उसको नीचे की साइड पे, जब यहाँ पे सारे बायर्स के स्टॉप लॉस इकट्ठे हो गए, उन सब बायर्स के स्टॉप लॉस मार्केट ने हंट करे, ऑपरेटर ने उनको पहले निकाला, फिर वापस से मार्केट यहाँ पे साइडवेज हो गया। क्योंकि उसके पीछे का सिंपल सा रीजन यही है कि मार्केट में यहाँ पे जो बायर्स बैठे थे पहले के, उनको अच्छा प्रॉफिट दिख चुका था, उन्होंने भी यहाँ पे ट्रेल वगैरह करना चालू कर दिया होगा। तो जब मार्केट ने उनको निकाल दिया तो उसके बाद यहाँ पे डाउन साइड जाने के लिए स्कोप नहीं बचता है। और अब हम आ जाते हैं सेकंड क्वेरी पे। तो इनका कहना है कि अगर कोई भी चार्ट को देखने में महारत हासिल कर ले तो वो प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकता है क्या? इसका रिप्लाई करने के लिए मैं आपको एक छोटा सा इंसिडेंट शेयर करता हूं। जब मैंने आपको टेलीग्राम पे शेयर किया था कि 560 के ऊपर चार्ट सस्टेन करेगा, तब हमें यहाँ पे थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग वगैरह देखने को मिल सकती है। उसका एक एक डिटेल में रीजन मैंने आपको शेयर किया था, प्लस साथ ही साथ सारे जो बैंक निफ्टी के कंपोनेंट्स थे उसके चार्ट भी वहां पे शेयर करे थे।
डिटेल में आपको पैराग्राफ लिख के समझाया था। एंड अगर ऐसा होता है तो भी मैं सिर्फ और सिर्फ एक ट्रेड लूंगा, वो भी कम क्वांटिटी के साथ। यहाँ पे जब मार्केट ने उसको टच तक भी नहीं करा लेवल पे, तो हमारी एंट्री यहाँ पे ट्रिगर होती ही नहीं है। तो मैंने पर्सनली यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं ली। वहीं पे कुछ एक दो लोगों के मेरे पास कमेंट आते हैं मार्केट क्लोज होने के बाद कि सर आपने तो कहा था मार्केट बाय साइड पे जाएगा, वो तो गया ही नहीं। एंड वहीं पे जो मैक्सिमम लोग थे उन्होंने मेरे को पर्सनली स्टोरीज में भी टैग करा, इंस्टाग्राम पे उनके मैसेज आए। पर्सनली एक बंदे ने तो मुझे डाल के बताया था कि उसने यहाँ पे बहुत बड़ा प्रॉफिट कैप्चर किया है एंड उसकी इंस्टा स्टोरी भी मैंने पर्सनली शेयर करी थी। उन्होंने यहाँ पे बहुत बड़े बड़े प्रॉफिट्स कैप्चर करे। क्योंकि क्यों? क्योंकि उन्होंने लॉजिक के साथ stop loss hunting से समझा एंड साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि 560 का लेवल मार्केट क्रॉस नहीं कर पा रहा था। एंड जैसा यहाँ पे उनको पता चल गया कि सारे बायर्स यहाँ पे इकट्ठे हो चुके हैं, सबको ये देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे मार्केट ऊपर जा सकता है। तो ये इंसिडेंस आपको बताने के पीछे सिंपल सा रीजन ये था, मैंने एक ही एनालिसिस सबके साथ शेयर किया था एंड खुद भी वही अप्लाई किया था। मैं था यहाँ पे जिसने ट्रेड नहीं ली, एक दो पर्सन थे जिन्होंने यहाँ पे बाय करके लॉस किया एंड कुछ लोग थे यहाँ पे जिन्होंने सेल करके अच्छा प्रॉफिट किया। तो चार्ट हम सभी सेम देख रहे हैं, पर यहाँ पे as a trader, as a human being सबका माइंडसेट अलग अलग चलता है। जो मेन डिपेंड करता है कि आप प्रॉफिटेबल बनोगे या नहीं, या आपको लॉस होगा या आपको छोटा प्रॉफिट होगा, बड़ा प्रॉफिट होगा, जो भी। एंड वैसे ये बात मैंने आपको डिटेल में एक छोटी सी वीडियो में समझाई है कि टेक्निकल एनालिसिस एंड चार्ट के साथ साथ और भी किन चीजों को हमें ध्यान में रखना होता है एज अ कंप्लीट ट्रेडर बनने के लिए। तो उस वीडियो को आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं, उसका लिंक आपको या तो डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में मिल जाएगा। बहुत ही काम की वीडियो है कि चार्ट को देख के सिर्फ हम ये पता लगा सकते हैं कि मार्केट में क्या हो रहा है। एंड अगर आपको इसके साथ एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आपको धीरे धीरे समझ में आने लग जाएगा कि क्या हो सकता है। उसके बाद प्रॉफिट कमाने में, प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने में बहुत सारी चीजें इन्वॉल्व होती हैं, तो वो सारी चीजें मैंने उस वीडियो में डिटेल में समझाई है आपको, आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। तो एक लाइन में इसका आंसर है नो, सिर्फ और सिर्फ चार्ट देख के हम प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन सकते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं वेडनेसडे के चार्ट पे, तो उसके लिए हमें ट्यूसडे के एनालिसिस को समझना पड़ेगा कि ट्यूसडे को क्या हुआ। तो जैसा मैंने आपको ट्यूसडे के एनालिसिस में कहा था कि मार्केट यहाँ पे ऑलमोस्ट पूरा साइडवेज था, एंड में एक मोमेंटम हमें देखने को मिला, उसके बाद वापस से यहाँ पे साइडवेज होते हुए धीरे धीरे ऊपर करके गया। तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि बायर्स के स्टॉप लॉस बहुत कम है, सेलर्स के स्टॉप लॉस यहाँ पे हमें अच्छे खासे देखने को मिल रहे हैं। दूसरी बात, यहाँ पे प्रीवियस स्विंग के सेलर के भी स्टॉप लॉस होंगे एंड वैसे भी ये इंपॉर्टेंट लेवल था, बहुत काफी टाइम से हम डिस्कस कर रहे थे 560 के आसपास, जैसा कि मैंने आपको डिटेल में समझाया, तो और भी पोजिशनल सेलर्स वगैरह के स्टॉप लॉस यहाँ पे होंगे। तो इस वजह से यहाँ पे एक प्लान मैंने आपको ये शेयर किया था कि मार्केट सपोज अगर थोड़ा बहुत गैप अप वगैरह खुलता है इस लेवल के आसपास एंड 560 के ऊपर सस्टेन कर जाता है, तो यहाँ पे हमें अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग वगैरह देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये सब जो सेलर्स वगैरह यहाँ पे बैठे हैं उनको यहाँ पे फिर डर लगना चालू हो जाएगा। एंड क्योंकि बायर्स के स्टॉप लॉस यहाँ पे बहुत कम थे, तो मैंने आपसे क्लियर कट कहा था कि डाउन साइड पे अभी के लिए मैं एग्रेसिव नहीं हूं। एक बार अगर यहाँ पे बायर्स के स्टॉप लॉस वगैरह क्रिएट हो जाते हैं तो उसके बाद भले ही वापस से मार्केट नीचे जा सकता है या कुछ इस तरह का प्राइस एक्शन वगैरह हमें दिखता है, तब हम यहाँ पे शॉर्ट वगैरह प्लान कर सकते हैं। सो अब जब नेक्स्ट डे पे मार्केट हल्का सा गैप डाउन ओपन होता है तो सेलर्स को तो यहाँ पे डर लगना ही नहीं है, मार्केट धीरे धीरे करता हुआ यहाँ पे गया है, तो किसको डर लगेगा, यहाँ पे जो थोड़े बहुत बायर्स बैठे हैं उनको मार्केट ने एक ही कैंडल में हटा दिया। एंड ये आप इस बात से चेकआउट कर सकते हैं कि मैंने आपसे कहा था बायर्स यहाँ पे थोड़े से ही हैं, तो इसके बाद यहाँ पे एक कैंडल के बाद मार्केट में मोमेंटम भी नहीं आ पाया। इस तरह से मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा तो एक छोटी सी यहाँ पे हैमर कैंडल भी हमें देखने को मिल रही है। तो पहले इन बायर्स की यहाँ पे हिम्मत तोड़ी, फिर इन बायर्स की यहाँ पे हिम्मत तोड़ी, तो दो बार जब यहाँ पे बायर्स को लॉस हो चुका है, दो बार दिख चुका है कि यार बायर्स सस्टेन नहीं कर पा रहे, तो नीचे जाने के लिए यहाँ पे और स्टॉप लॉस बचते ही नहीं है। पहले ही हम बात करके गए थे एनालिसिस में कि थोड़े से ही स्टॉप लॉस हैं, मैक्सिमम स्टॉप लॉस थे यहाँ पे सेलर्स के, पर उनके अगेंस्ट में ओपनिंग नहीं हुई, उनके फेवर में ओपनिंग हुई है, तो उनको डर लगना क्यों चालू होगा। सो जब यहाँ पे दो बार बायर्स की हिम्मत टूट चुकी है तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे बायर्स हाथ डालेंगे नहीं, एंड बायर्स हाथ डालेंगे नहीं तो यहाँ पे मार्केट डाउन साइड पे किस तरह से मूव करेगा। प्लस एक इंपॉर्टेंट बात कि डाउन साइड पे ही क्यों मूव करना है, ऊपर भी तो जा सकता है। तो इसका भी मैंने आपको मंडे के शाम से ही एनालिसिस में बता दिया था जब हम फिन निफ्टी का एनालिसिस कर रहे थे कि हो सकता है फिन निफ्टी की एक्सपायरी हमें साइडवेज देखने को मिल जाए, कोई खास मोमेंटम हमें उसमें ना देखने को मिले, क्योंकि ऑलरेडी वो पिछली एक्सपायरी पे अच्छा मोमेंटम दे चुका है। साथ ही साथ ये भी कहा था कि बैंक निफ्टी की एक्सपायरी हमें साइडवेज देखने को मिल रही है चौपी, तो इस बार हो सकता है कि वो ट्रेंड ही हमें देखने को मिल जाए। तो उसको यहाँ पे बायर्स को थोड़ी सी हिम्मत देनी पड़ती है, जिस वजह से यहाँ पे डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास का हमें एक मोमेंटम देखने को मिला। तो जब यहाँ पे वापस से बायर्स के स्टॉप लॉस इकट्ठे हो गए, इतनी स्ट्रॉन्ग कैंडल वगैरह यहाँ पे देखने को मिल गई, उसके बाद भी चार्ट यहाँ पे ऊपर की साइड पे होल्ड करता रहा, तो और बायर्स यहाँ पे आए होंगे। ये है वो सिमेट्रिकल ट्रायंगल जो मैंने आपको बना के दिया था इस तरह से। तो जैसे ही यहाँ से उसका फॉल हुआ है, बहुत अच्छा फॉल हमें यहाँ से देखने को मिला है। वो भी काफी अच्छे से यहाँ पे प्राइस एक्शन बनाते हुए लोअर हाई लोअर लो दो तीन बार मार्केट ने बनाए, इसके आसपास आके एक बार सपोर्ट भी दिखाया कि यहाँ पे ताकि और बायर्स वगैरह इकट्ठे हो जाएं। फिर वापस से मार्केट ने एग्जैक्टली हमारे टच पॉइंट रेजिस्टेंस से वहां पे से वो बहुत अच्छा फॉल दिखाया है। अब जैसा कि यहाँ पे पहले ही बायर्स कम थे, बायर्स ऐड हुए, उनको मार्केट ने हटाया, साथ ही यहाँ पे पोजिशनल बायर्स वगैरह जो थे स्विंग वगैरह के नीचे उनको भी मार्केट ने हटाया। एंड एग्जैक्टली जो मैंने आपसे सपोर्ट लेवल मार्क करा था, मार्केट उसके पास आके यहाँ पे पूरा साइडवेज हो गया। साइडवेज क्यों हो गया उसका काफी बार से मैं आपको डिस्कस करता हुआ आ रहा हूँ रीजन कि यहाँ पे ऊपर के लोगों को अच्छा प्रॉफिट दिख चुका है तो इनको हम डायरेक्टली टारगेट नहीं कर सकते हैं। नीचे के लोगों के स्टॉप लॉस खत्म हो चुके हैं। अब थर्ड क्वेरी हमारे सामने निकल के आती है, इनका कहना है कि एंट्री पॉइंट क्या रहेगा stop loss hunting strategy में। काफी बार ये क्वेश्चन आपसे पूछ चुका हूं, तो शायद से आपने stop loss hunting की सीरीज वगैरह देखी है या नहीं देखी मेरे को नहीं पता, या ध्यान से नहीं देखी। मैंने उसमें फर्स्ट वीडियो में ही डिटेल में आपको ये बात समझाई है कि stop loss hunting क्या है, क्यों है, कैसे काम करती है एटसेट्रा। तो अपसाइड जाएगा या डाउन साइड, मतलब हमें डायरेक्शन आइडेंटिफाई करना है। पहले डायरेक्शन कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, जब हम बायर सेलर की psychology को समझ पाएंगे, यानी चार्ट की psychology को समझ पाएंगे कि कब कौन डर रहा है, कब कौन लालच कर रहा है, कब कौन एडवांटेज में है, कब कौन पावर में है। ये सब मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में ही बताया था। एंड ये सब हमें जरूरी होता है डायरेक्शन समझने के लिए, और ये हमें समझने में हेल्प करती है stop loss hunting strategy. यानी कि डायरेक्शन समझने के लिए चाहिए चार्ट की psychology, बायर सेलर्स की psychology क्या कर रहे हैं, कौन डरा हुआ है एटसेट्रा। चार्ट की psychology समझने में हेल्प करती है stop loss hunting, पर ये कभी भी हमें हेल्प नहीं करती है एंट्री कहाँ लेनी है, एग्जिट कहाँ लेनी है। ये सिर्फ हमें बताएगी कि कब मार्केट ऊपर, कब नीचे और कब साइडवेज। सो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी कि stop loss hunting हमें एंट्री एग्जिट नहीं दिलवाती है। एंट्री एग्जिट के लिए हमें चाहिए होते हैं सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल्स। कैंडल यहाँ पे देखनी होती है किस तरह की कैंडल बन रही है, कंसोलिडेशन वगैरह हो रहा है या नहीं हो रहा, ब्रेकआउट ब्रेकडाउन हो रहा है या नहीं हो रहा, ये सब हमें देखना होता है। अब हम आ जाते हैं थर्सडे के चार्ट पे। उसके लिए सबसे पहले हमें वेडनेसडे का एनालिसिस देखना पड़ेगा कि वहां पे क्या एनालिसिस बन रहा था। तो वेडनेसडे को जब हम यहाँ पे मिले थे तब मैंने आपसे यही कहा था कि एक अच्छा फॉल हो चुका है, मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, थोड़े बहुत बायर्स वगैरह यहाँ पे आए होंगे।
तो अगर हम फ्लैट वगैरह खुलते हैं हल्का फुल्का ऊपर नीचे क्रॉस करते ही वापस से हम यहाँ पे डाउन साइड के लिए प्लान कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर वालों को अच्छे से यहाँ पे प्रॉफिट दिख चुका है सेलर्स को, तो उनको हम डायरेक्टली टारगेट नहीं कर सकते हैं। तो जिस फॉल को हम प्लान कर रहे थे वो तो यहाँ पे बड़े से गैप डाउन में कवर हो जाता है। एंड जैसा मैंने आपसे कहा था कि अगर मार्केट बड़ा सा गैप डाउन खुलता है तो यहाँ से ऑलरेडी चार्ट गिरता हुआ आ रहा है, साढ़े आठ सौ पॉइंट का मोमेंटम हो चुका है ऑलरेडी। तो उस केस में हमें यहाँ पे सेलर्स की तरफ से थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग वगैरह देखने को मिल सकती है। प्लस एक और इंपॉर्टेंट बात आपसे कही थी कि दस पंद्रह मिनट एटलीस्ट देख के आप काम करना, एंड वही हमें यहाँ पे देखने को मिला। यहाँ पे बहुत अच्छे से मार्केट ने कंसोलिडेट करके डब्ल्यू पैटर्न बनाया, वो भी कहाँ बनाया एग्जैक्टली हमने यहाँ पे सपोर्ट लेवल मार्क कर रखा था उसके ऊपर। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप यहाँ पे ये नोट डाउन कर सकते हैं, जैसे ही चार्ट यहाँ पे ऊपर आया होगा हर कोई यहाँ पे सेल करने के लिए बैठा होगा, क्योंकि सबको क्या लग रहा है कि अरे यार मार्केट यहाँ पे गिरता हुआ ही तो जा रहा है, तो हर पुल बैक पे यहाँ पे लोग सेल करने बैठे रहते हैं। हर पुल बैक पे कभी भी सेल नहीं करना होता, या तो चार्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस वगैरह के आसपास आए, जैसे कि यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस के आसपास आया चार्ट, तो यहाँ पे किसी ने सेल किया होगा तो उसको अच्छा रिस्क रिवॉर्ड देखने को मिला। अब आते हैं फोर्थ क्वेरी पे। तो फोर्थ क्वेरी इनकी ये है कि यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनाते time and Fibonacci retracement tool लगाते टाइम हमें विक को कंसिडर करना है या फिर कैंडल को कंसिडर करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं ट्रेंड लाइन की। मेरे लिए ट्रेंड लाइन ये है कि ट्रेंड आइडेंटिफाई करने का तरीका। तो चाहे आप ट्रेंड लाइन को बॉडी से कनेक्ट करो चाहे विक से करो, सिर्फ ज्यादा से ज्यादा टच पॉइंट्स आपको मिलने चाहिए एक साइड पे, एंड उसके आसपास जैसे ही चार्ट आने लगे वहां पे आपको अलर्ट हो जाना है। अगर आप सब लोगों को ट्रेंड लाइन पर डिटेल वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना, मैं किस तरह से पर्सनली ट्रेंड लाइन को यूज करता हूं, नहीं करता हूं, क्या करता हूं, वो सब मैं उसमें डिटेल में समझा दूंगा। फिलहाल इस क्वेरी के लिए आप इतना समझ लीजिए कि जितना ज्यादा टच पॉइंट एक साइड पे मिल जाएंगे, चाहे विक टच हो रही हो या फिर कैंडल टच हो रही है बॉडी, उससे हमें मतलब नहीं है। बस ये समझ में आना चाहिए कि हाँ ये पूरा एक जोन टाइप है जहां पे बार बार मार्केट टकरा के नीचे आ रहा है, उतना हमें समझ में आना चाहिए। एंड कभी भी हमें उसको लाइन की तरह कंसिडर नहीं करना होता। इसका एक प्राइम एग्जाम्पल यहाँ पे आपको दे देता हूँ। जैसा यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन देखने को मिलेगी, मार्केट इस पे सपोर्ट लेके ऊपर की साइड पे चल रहा था, यहाँ पे इसका ब्रेकडाउन करा, पर हकीकत में आप देखोगे तो इसका ब्रेकडाउन नहीं हुआ है। मार्केट अभी भी हायर हाई हायर लो में ही है, प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा है मार्केट, एंड हाई भी जो है ऊपर की साइड पे ही शिफ्ट हो रहे हैं। तो यहीं पे बहुत सारे न्यू ट्रेडर्स ट्रैप होते हैं, उनको लगता है कि अरे ब्रेकडाउन हो गया सेल कर दो। एंड रही फिबोनाची टूल की बात, तो उसमें मैं विक से विक तक कंसिडर करता हूं। जैसे यहां से हाई से लेकर हम लो तक कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे डॉट इस वीक से लेकर मैंने इस वीक तक कंसिडर किया, तो आप देखेंगे तो ये परफेक्टली वर्क करता है। 0.61 लेवल के आसपास मार्केट जस्ट अभी रेजिस्टेंस लेकर आया है। अब हम लास्ट डे फ्राइडे की psychology को डिकोड करें, इससे पहले एक लास्ट फिफ्थ क्वेरी को हम पिक कर लेते हैं। इनका कहना है कि जब ये पहले sl hunting से चार्ट को प्रेडिक्ट करते थे तो इनके प्रेडिक्शन सही जाते थे, पर कुछ दिनों से इनके प्रेडिक्शन सही नहीं जा रहे हैं। सो इसका मैं कंफर्म आंसर नहीं कर सकता, पर मे बी ये इस वजह से हो सकता है क्योंकि अभी मार्केट में रिजल्ट सीजन चल रहा है, रिजल्ट्स वगैरह आए हुए हैं। सेकंड थिंग, मार्केट में काफी सारी न्यूज वगैरह आ रही है, यूएस मार्केट के रिलेटेड, वॉर वगैरह के रिलेटेड, एटसेट्रा एटसेट्रा। जैसा अभी लाइव आप फ्राइडे के चार्ट में ही देख सकते हैं, यहाँ पे एक बड़ी सी कैंडल बनाई, बड़ा सा स्पाइक लगाया, बहुत बड़े पॉइंट्स की कैंडल थी, पर वापस से मार्केट रिवर्स कर दिया। यहाँ पे भी एक बड़े से कैंडल लगाई, बड़ा सा स्पाइक लगाया, वापस मार्केट रिवर्स कर दिया। यहाँ पे वापस से बड़ा सा स्पाइक लगाया, वापस रिवर्स कर दिया। तो इसको हम जनरली वॉलेटिलिटी स्पाइक्स कहते हैं। थोड़ा सा भी न्यूज वगैरह में, ग्लोबल मार्केट्स वगैरह में कुछ फेरबदल होता है तो उस वजह से यहाँ पे हमें स्पाइक्स वगैरह देखने को मिलते हैं। जैसा कि आपको यहाँ पे एक बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे ट्यूसडे को मार्केट इतना बड़ा गैप अप खुला था, ये खुला था एच बैंक की वजह से, क्योंकि उसके रिजल्ट अच्छे आए थे। पर बाद में जैसे जैसे ये डे एंड होने लगता है, एनालिस्ट वगैरह उनके रिजल्ट को अच्छे से स्टडी करते हैं, तो हमें पता चलता है कि वो जो सोलह हजार करोड़ का प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है लगभग, वो मेन कामों से नहीं है, बाकी के टैक्स प्रोविजंस वगैरह नहीं बनाए हैं, उस वजह से हमें अदर कामों से देखने को मिल रहा है। तो फिर वापस से यहाँ पे नेक्स्ट डे पे हमें फॉल देखने को मिलता है। अब आपके प्रिडिक्शन फेल होने के पीछे भी यही रीजन है या नहीं वो मेरे को नहीं पता, पर इस वजह से हाँ हमें वॉलेटिलिटी वगैरह देखने को ज्यादा मिल रही है। अब हम डिस्कस करते हैं लास्ट डे फ्राइडे का चार्ट। तो जैसा कि हम थर्सडे को एनालिसिस कर रहे थे फ्राइडे के लिए, उसमें मैंने आपसे क्लियर कट ये बात कही थी कि मार्केट अगर इस कैंडल के बीच में बना रहता है यहाँ पे, तो इस फ्लैट प्राइस के आसपास हमें यहाँ पे जिगजैग क्वालिटी देखने को मिलेगी। एग्जैक्टली कट कॉपी पेस्ट वही होता हुआ नजर आ रहा है। अभी आप कल के वीडियो में जाके वर्ड्स चेकआउट कर सकते हैं। प्लस मैंने आपसे ये भी कहा था कि अगर मार्केट डायरेक्टली ज्यादा बड़ा गैप डाउन वगैरह खुलता है तो उस केस में अगर मार्केट इसके लो के नीचे निकलेगा प्रीवियस कैंडल के, तब तो हमें यहाँ पे धीरे धीरे करते हुए थोड़ी बहुत सेलिंग देखने को मिल सकती है, जिसमें हमें अच्छे से ट्रेल करते हुए चलना है, क्योंकि वो मैंने आपको ब्रॉड माइंडसेट अच्छे से समझाया था कि वहां पे किस टाइप की कैंडल बनी है, पर ये लो को ब्रेक करता ही नहीं है। एंड साथ ही साथ ये भी कहा था कि कुछ देर अच्छे से वेट करना पहले, फिर ट्रेड एग्जीक्यूट करना। उसके पीछे का सिंपल सा रीजन यही था कि क्योंकि यहाँ से ऑलरेडी ऊपर से अच्छा फॉल होता हुआ आ रहा था। एंड यहाँ पे ये भी बताया था कि बायर्स के स्टॉप लॉस बहुत ही कम हमें देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि मैक्सिमम यहाँ पे निकल चुके होंगे जब बार बार मार्केट इस तरह से पुल बैक देता है। अब होता क्या है, मार्केट डायरेक्टली गैप डाउन खुला, लो को तो ब्रेक नहीं करा, डायरेक्टली फर्स्ट टिक के साथ ही ऊपर आ गया। तो ऊपर आ गया तो वही फ्लैट जैसा केस हो गया, ये फ्लैट प्राइस के आसपास आ गए हम। तो यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट करने लगा उसी एरिया में, जिसकी हमने एग्जैक्टली कट कॉपी पेस्ट मैंने आपसे यही कहा था। वैसे भी फ्राइडे को ट्रेडर्स पार्टिसिपेशन एज सच कम रहता है, एंड ऑल्दो हम कैंडल के अंदर में रहेंगे तो वहां पे और भी कोई मोमेंटम हमें देखने को नहीं मिल पाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा टाइम बचा है मार्केट क्लोज होने में, किस तरह से चार्ट पूरा परफॉर्म होता है एंड पूरा कंप्लीट फ्राइडे का चार्ट मिला के क्या नेक्स्ट वीक के लिए एनालिसिस बन रहा है, मंडे को हम किस तरह से अच्छा ट्रेड प्लान कर सकते हैं, वो मैं आपसे डिटेल में एक वीकली एनालिसिस वीडियो बना के शेयर कर दूंगा एनालिसिस वाले चैनल पे। कल मॉर्निंग तक आपको वो वाली वीडियो देखने को मिल जाएगी उस वाले चैनल पे। आपने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है उस चैनल को तो ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर डेली एनालिसिस भी आता है एंड उसमें बैंक निफ्टी के साथ साथ आपको निफ्टी का भी डिटेल एनालिसिस देखने को मिल जाएगा। अब अगर आपकी क्वेरी रह गई हो या कोई और नई क्वेरी हो तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीकेंड स्पेशल वीडियो में हम उनमें से पांच से छह क्वेरी लेने का ट्राई करेंगे वापस से। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक एंड कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you.